नमस्कार, मैं पूजा प्रिया लाइव सिटीज़ के astro चैनल में आपका स्वागत है। आज के समय में पैसा आपके मान सम्मान से लेकर हर चीज़ से जुड़ता जा रहा है। ऐसे में हर कोई अच्छा खासा पैसा कमाने के साथ ही एक बड़ी बचत भी करना चाहता है, लेकिन अधिकांश घरों में कभी ना कभी रुपए पैसे को लेकर समस्या आती है। अचानक से लगने लगता है कि पैसे खत्म हो रहे हैं और बैंक बैलेंस कम हो रहा है। माना जाता है कि भाग्य के रूठ जाने और माँ लक्ष्मी के किसी वजह से नाराज़ हो जाने के कारण ऐसा होता है। कई बार हमसे जाने अनजाने में कुछ ऐसी गलतियाँ भी हो जाती है जिनका खमियाजा हमें भुगतना पड़ता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि किसी भी घर में जब पैसों की कमी शुरू हो जाती है तो उसके पहले कुछ लक्षण दिखाई देते हैं, लेकिन जानकारी के अभाव में हम उन्हें पहचान ही नहीं पाते, जिस कारण हम उसका कोई उपाय भी नहीं कर पाते। तो आइए हम जानते हैं कि जब पैसों की कमी आपके घर में शुरू होने वाली रहती है, उससे पहले वो कौन से लक्षण हैं जो आपको मिलते हैं। अगर आपके घर में नल टपकने लगे तो समझ लीजिए कि माँ लक्ष्मी किसी कारणवश आपसे नाराज़ है और आपका पैसा पानी की तरह बह रहा है। ऐसा करने पर तुरंत प्लम्बर को बुलाकर नल को तुरंत ठीक करवाएं। इसके अलावा कभी आपके हाथ से पानी का ग्लास छूटकर टूट जाए या फिर बोतल हाथ से छूटकर पानी बहने लगे तो मान लीजिए कि आपको व्यापार में किसी वजह से नुकसान हो सकता है या फिर आपके ऊपर कर्ज बढ़ सकता है। अगर आपके घर में मनी प्लांट लगा है और उसके पत्ते अचानक से सूखने लगे या फिर पीले पड़ने लगे या काले पड़ने लगे तो यह शुभ संकेत नहीं माना जाता। ऐसा होना आर्थिक मामलों में गिरावट का सूचक माना जाता है। अगर आपके घर में भी ऐसा हो तो आपको संभल जाना चाहिए और पैसों को संभल कर खर्च करना चाहिए। अगर आपके घर में छोटे बच्चे ज़मीन पर लकीरें खींचने लगे तो इससे बहुत बुरा माना जाता है। बच्चों को ऐसा करने से मना करना चाहिए। अगर आपके दाएं अंगों पर, दाईं जांघ पर या फिर बाईं बाजू पर छिपकली गिरे तो यह भी बहुत खराब माना जाता है। ऐसा होना आपकी खराब ग्रह दशा को दर्शाता है। अगर आपके साथ कभी ऐसा हो तो उस अंग को अच्छे से धोकर साफ करने के बाद थोड़ा सा गंगा जल छिड़के और शाम के वक्त पूरे परिवार के साथ माँ लक्ष्मी की उपासना करें और अपनी गलती के लिए क्षमा मांगे। अगर आपके घर की छत पर कौवा और दक्षिण दिशा की तरफ मुख करके बोले तो इससे बहुत बुरा असर होता है। इसे रोग और धन हानि का सूचक माना जाता है। अगर आपके साथ ऐसा कभी हो तो आपको संभल जाना चाहिए और अपनी सेहत के प्रति सावधान रहना चाहिए। हो सके तो ऐसा होने के बाद डॉक्टर से चेकअप करा लेना चाहिए। कौए का बोलना धन हानि का सूचक माना जाता है। ऐसे में पैसे को संभल कर खर्च करना चाहिए, नहीं तो आपका बैंक बैलेंस घटना शुरू हो जाएगा। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं। साथ ही ऐसे ही अन्य तमाम जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को लाइक करें। धन्यवाद।